स्टूडेंट्स, आज हम डिटेल जानकारी लेने वाले हैं, डिटेल इन्फॉर्मेशन लेने वाले हैं AISSEE 2021 All India Sainik School Entrance Exam 2021 में जो होने वाला है उसकी हर एक चीज़ की जो जानकारी है हर एक एंगल से हम इनको देखने वाले हैं और पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में रहेगी। लगातार वीडियो को देखें, पूरा वीडियो देखें ताकि आपको SAINIK SCHOOL EXAM के बारे में सारी जानकारी एक वीडियो के थ्रू मिल जाए। बच्चों थोड़ा सा इसका बेसिक देख लेते हैं। Total school in India, total 31 school है ऑल ओवर इंडिया के अंदर। सीबीएसई बेसिकली बोर्ड रहता है इनका, सीबीएसई एफिलिएटेड रहती है ये। रेजिडेंशियल स्कूल से, यानी बच्चे का सिलेक्शन होने के बाद उसको वहीं रेजिडेंस मिलेगा, वहीं उसको रहना है। ये एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन है under the ministry of defence के अंडर में है, सारे डिसीजन खुद से लेती हैं। और बेसिकली इसमें एनडीए, आईएनए और आईएमए इनकी तैयारी फोकस रख के बच्चों को पढ़ाया जाता है। यदि आपका सिक्स क्लास में एडमिशन हो जाता है, सिक्स से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक आपको इन सारी एग्जाम्स जो इंडिया के टॉप मोस्ट एग्जाम्स हैं उनको ध्यान में रखते हुए एजुकेशन दी जाएगी। यानी बात करते हैं फीस की, तो बच्चों अप्रोक्सीमेट फीस इसकी एक साल की 1 लाख रुपए, जिसके अंदर रहना, खाना और पढ़ना, फीस स्कूल की, हॉस्टल सारी इंक्लूड है। 10,000 ऊपर नीचे भी इसमें हो सकती है, it may be change according to sessional year. Admission process के बच्चों दो मेनली काम करने हैं। पहले तो इसका एंट्रेंस एग्जाम देना है और एक उसके बाद एक मेडिकल टेस्ट होगा जो जो बच्चे इसमें पास हो जाएंगे। बात करते हैं सीट्स की। सिक्स क्लास में सीट थोड़ी ज़्यादा होती है, 90 सीट्स होती है, बट नाइन्थ क्लास में बहुत ही कम सीटें होती है, बहुत टफ कंपटीशन है, 25 सीटें होती है, तो आपके लिए कंपटीशन ज़्यादा हो जाता है। तो जो बच्चे छोटे हैं वो यदि यहाँ तैयारी करते हैं तो काफ़ी चांसेस हैं और यहाँ भी चांसेस है, बट हार्ड वर्क यहाँ थोड़ा ज़्यादा करना पड़ेगा। बात करते हैं एलिजिबिलिटी की, और मैं एज पे ही बात करूँगा, सिर्फ एलिजिबिलिटी, बाकी और सारी एलिजिबिलिटीज़ हैं, बट एलिजिबिलिटी लाइक आप आपके एजुकेशन जो है फिफ्थ क्लास पास हुए होने चाहिए, आप सिक्स में पढ़ रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है, यदि सिक्स क्लास के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो एट्थ क्लास पास चाहिए इनको। यदि आप नाइन्थ में पढ़ रहे हैं या एट्थ में भी पढ़ रहे हैं तो आप कोई दिक्कत नहीं, आप परसुइंग भी फॉर्म तो फिल कर सकते हैं। बात करते हैं एज की, सबसे इंपॉर्टेंट आपकी एज कैटेगरी इसके अंदर आनी चाहिए 10 से 12 साल या सिक्स क्लास के लिए और 13 से 15 साल नाइन्थ क्लास के लिए। और एज कैलकुलेट कब होगी? Thirty first March of admission year, जिस साल आपका एडमिशन होगा। इसी देखो जो एग्जाम 2021 में होने वाला है उसमें 2021 में आपका एज कैलकुलेट होगा, यानी आपका एज कैलकुलेट होगा थर्टी फर्स्ट मार्च 2021, इसके अकॉर्डिंग होगा। यदि आप यहाँ तक इस कैटेगरी में आ रहे हैं या इस कैटेगरी में आ रहे हैं तो you can apply for this examination. तो बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है, एलिजिबिलिटी को बहुत ध्यान, ध्यान से, ध्यान में रखते हुए फॉर्म को फिल करना है। बात करते हैं रिजर्वेशन की। रिजर्वेशन एस सी एस टी के लिए देखो, एस सी के लिए 15% है और एस टी के लिए 7.5% है। इसी ढंग से बच्चों यदि आप जिस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग कर रहे हैं वहां से फिल करते हैं फॉर्म तो 76% उनका कोटा रहता है, 33% बाहर के डिस्ट्रिक्ट्स का रहता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप जहाँ से बिलोंग कर रहे हैं वहीं से फॉर्म फिल करें तो आपके चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और 25% टोटल जो भी सीट्स होती है उसका जो रिजर्वेशन रहता है वो डिफेंस के लोगों के लिए रहता है, जो डिफेंस से पहले बिलोंग करते हैं जिनके पेरेंट्स, उन्हीं को ही वो सीट अलॉट होगी बच्चों।
सबसे इंपॉर्टेंट जो नया नोटिफिकेशन है उसमें ऑनलाइन एप्लीकेशन जो फॉर्म का एप्लीकेशन का है, मैंने एक पहले वीडियो डाल रखा है कि इसमें डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है। पहले नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर था, अभी तीन दिसंबर कर दिया गया बच्चों, तो तीन दिसंबर तक आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। फॉर्म सबमिट तीन दिसंबर को रात को, ये शाम को पाँच बजे तक है बच्चों, ध्यान रखना पाँच बजे का फॉर्म फिल नहीं कर सकते, और ये रात को ग्यारह बज के पचास मिनट तक है, यहाँ तक आप फॉर्म की फीस सबमिट करा सकते हो। करेक्शन कुछ मिस्टेक रह गया आपका, करेक्शन के नाम में या किसी चीज़ में करेक्शन करना है तो आप पाँच दिसंबर से लेकर नौ दिसंबर तक विंडो खुलेगी, उसमें करेक्शन कर सकते हो। बात करते हैं एग्जामिनेशन फीस की, तो जनरल ओबीसी की पाँच सौ पचास है, एस सी एस टी की चार सौ रुपये बच्चों, तो बहुत ही नॉमिनल फीस है, कोई दिक्कत नहीं। Document, date of birth certificate होना चाहिए, डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको होना चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। यदि आप किसी कैटेगरी में आते हैं, आप जनरल में आते हैं तो कास्ट सर्टिफिकेट रिक्वायरमेंट नहीं है, जनरल में आ रहे हैं आप तो कास्ट सर्टिफिकेट आपको नहीं चाहिए। लास्ट ईयर का मार्कशीट होना चाहिए, रिपोर्ट कार्ड जिसको बोलते हैं हम लोग, और कोई भी आईडी प्रूफ, यानी आईडी प्रूफ आपका ये डीओबी भी काउंट हो जाएगा बच्चों। स्टूडेंट्स बात करते हैं एग्जाम पैटर्न की। बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप जो भी एग्जाम दे रहे हैं उसका एग्जाम का पैटर्न तैयार होना या पैटर्न पता होना बहुत ज़रूरी है। मैं सिक्स क्लास के लिए बात कर रहा हूँ। पहले तो मीडियम ऑफ एग्जाम, तो हिंदी, इंग्लिश और रीजनल लैंग्वेज, कोई भी रीजनल लैंग्वेज के अंदर ये आप एग्जाम अटेंड कर सकते हो। बहुत सारे रीजनल लैंग्वेज ये एग्जाम कवर करता है। बात करते हैं पेपर फर्स्ट एंड सेकंड, दो होने वाले हैं, पेपर फर्स्ट एंड ये पेपर सेकंड है। यहाँ पे पेपर फर्स्ट में बेसिकली आपको तीन सब्जेक्ट अटेंड करने हैं बच्चों, मैथ्स अटेंड करना है, जीके अटेंड करना है और एक लैंग्वेज हिंदी इंग्लिश में जो भी आप ऑब्टेन करते हो। मैथ्स इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है क्योंकि 50 क्वेश्चन यानी 50 क्वेश्चन मैथ्स से आते हैं, जीके से 25 क्वेश्चन आते हैं और लैंग्वेज से 25 25 क्वेश्चन आते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट मैथ्स का हर एक क्वेश्चन तीन मार्क्स का है, तो आप लोगों को मैथ्स पे कमांड करनी ही करनी पड़ेगी जिस एग्जाम को आप क्रैक करना चाहते हैं तो। जीके के जीके के अंदर आपका साइंस एंड एसएसटी का बच्चों, और लैंग्वेज के अंदर भी हर क्वेश्चन दो नंबर का है, यानी मैथ्स आपका टोटल 150 मार्क्स का है, जीके आपका 50 नंबर का है और लैंग्वेज 50 नंबर का है। टोटल पेपर फर्स्ट का जो मार्किंग है 250 नंबर है बच्चों, 250 नंबर्स जो है टोटल मार्किंग है। तो मैथ्स बहुत ही स्कोरिंग, आपका मैथ्स बहुत अच्छा होना चाहिए तभी आप इस एग्जाम को पास कर पाते हैं। सेकंड पेपर होता है बहुत ईजी सा होता है, इंटेलिजेंट इंटेलिजेंस टेस्ट होता है और ये 25 क्वेश्चन आते हैं इसके, 25 क्वेश्चन आते हैं, टू मार्क्स का एक क्वेश्चन होता है, टोटल मार्क्स हो गए 50, 50 नंबर। तो बच्चों total paper first and second में से 150 क्वेश्चन आए, 125 क्वेश्चन आएंगे और 300 मार्क्स के होंगे, तो आपको 300 में स्कोर करना होगा। ये पेपर नो डाउट इजी आता है तो इस पर थोड़ा सा फोकस करेंगे, पूरा स्कोर कर सकते हैं। मैथ्स में ढंग से स्कोर करेंगे पूरा स्कोर कर सकते हैं। यहाँ थोड़े से चांसेस कम रहते हैं पूरे फुल में से फुल स्कोर करने के, यहाँ पे चांसेस कम रहते हैं। तो इन दो सब्जेक्ट पे पहले कमांड करिए और इनको भी आप लगातार पढ़ते रहिए तो आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो सकता है। बात करते हैं नाइन्थ क्लास के लिए बच्चों। नाइन्थ क्लास के लिए नो डाउट थोड़ा पेपर बड़ा होता है, लेंदी होता है। इसमें जो मीडियम ऑफ एग्जाम है वो ओनली इंग्लिश है, इंग्लिश के अंदर ही पेपर आएगा। यदि आप हिंदी से बिलोंग करते हैं तो आई थिंक यह पेपर आप के लिए बहुत टफ रहने वाला है। तो आप यदि इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं तो आपके लिए बहुत ही आसान रहेगा। मैथ्स में नो डाउट फिफ्टी क्वेश्चन आएंगे, इंग्लिश में ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आएंगे, general science twenty five question and social science twenty five question. तो टोटल कितने हैं, वन ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन हैं।
मैथ्स का हर क्वेश्चन चार मार्क्स का है, देखिए बाकी सारे दो दो मार्क्स के हैं। देखिए मैथ्स चार नंबर का है तो बहुत इंपॉर्टेंट है, मैथ्स बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। इंग्लिश का हर क्वेश्चन दो नंबर का है, जनरल साइंस एंड एसएसटी का भी each question carrying only two marks. Total number maths 200 number का आएगा, इंग्लिश 50 नंबर का आएगा, साइंस 50 नंबर का आएगा, एसएसटी 50 नंबर का आएगा। टोटल पेपर फर्स्ट आएगा वो 350 नंबर का, 350 मार्क्स का पेपर आएगा। और मैथ्स बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहा है। अगेन बोलूँगा मैथ्स को स्ट्रॉन्ग करिए, अच्छे से स्ट्रॉन्ग करिए उसको। पेपर सेकंड इंटेलिजेंस टेस्ट होगा और इसके अंदर 25 क्वेश्चंस आएंगे, हर क्वेश्चन टू मार्क्स का होगा एंड टोटल मार्क्स होंगे 50 मार्क्स। तो इस ढंग से पेपर फर्स्ट एंड सेकंड में 250 टोटल क्वेश्चंस आएंगे एंड टोटल मार्क्स होंगे 400। तो यहाँ भी आपका मैथ्स जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, तो आप लोगों को मैथ्स पे फोकस करना है अच्छे से और यहाँ पे आप पूरे में से पूरे स्कोर कर सकते हो if you are having properly कि आपने अच्छे से तैयार किया आपने। यहाँ पचास में से पचास स्कोर करना बहुत आसान है। साइंस में भी बहुत अच्छे से आप 50 आउट ऑफ 50 स्कोर कर सकते हैं। एसएसटी एंड इंग्लिश में थोड़ा थोड़ा मिस्टेक रहता है, तो कोशिश करेंगे यहाँ भी आप लोग अच्छा स्कोर करें, कम से कम 50 में से 48, 47 तभी आपके चांसेस हैं एग्जाम में सेलेक्ट होने के, क्योंकि सीट्स नो डाउट कम रहती है। बात करते हैं एग्जाम डेट की। बच्चों एग्जाम डेट को मैंने ज़्यादा हाईलाइट किया है, दस जनवरी 2021, बहुत ही कम टाइम बचा है, तो इस पर फोकस करना है, इसी के अकॉर्डिंग अपनी स्ट्रेटजी बनानी है। मैं जल्दी कल या परसों एक वीडियो अपलोड कर रहा हूँ जिसमें आपको बताऊंगा कि आने वाले पूरे दिसंबर में कैसे पढ़ाई करनी है और लास्ट के जो नौ दिन बचेंगे जनवरी के अंदर उस दिन कैसे क्या स्टडी से पढ़ाई करनी है। मैं आपको पूरा का पूरा प्लानिंग देने वाला हूँ बच्चों। बात करते हैं कट ऑफ की, तो 25 परसेंट ऑफ ईच सब्जेक्ट, यानी कट ऑफ यदि आपको पास करनी है तो आपको हर सब्जेक्ट में जो ऊपर सब्जेक्ट देखा है, मैथ्स है, साइंस है, एसएसटी, हर एक में 25 परसेंट मार्क्स तो आने आने चाहिए और आपका एग्रीगेट 40 परसेंट होना चाहिए। ये आपका सिलेक्शन नहीं करवाएगा, ये आपको उस उस लिस्ट के अंदर ले जाने के लिए पहली कैटेगरी क्राइटेरिया है। मतलब पेपर बहुत ज़्यादा हार्ड आ गया और किसी बच्चे के बाकी सारे में मान लीजिए मैथ्स में पूरे में से पूरे नंबर है, साइंस में पूरे में से पूरे नंबर है, एसएसटी में पूरे में से पूरे नंबर है और जनरल इंटेलिजेंस में वो 25 परसेंट स्कोर नहीं कर पाया, तो उसका पेपर चेक ही नहीं, मतलब उसको रिजल्ट, उसके रिजल्ट के अंदर इवेलुएट नहीं करेंगे, उसको रिजल्ट के अंदर इंक्लूड नहीं करने वाले हैं। तो ये कोई आपका मेरिट लिस्ट नहीं है, ये आपका है कि बेसिक क्राइटेरिया, इससे नीचे वाले बच्चों को तो वो काउंट ही नहीं करने वाले, उसके ऊपर जो बच्चे जाते हैं उनका मे बी पॉसिबल कि वो उनका सिलेक्शन हो सकता है, बट इसकी मेरिट बहुत हाई रहती है क्योंकि सीट्स बहुत कम बच्चों। और ये जो कैटेगरी, ये जो क्राइटेरिया है कट ऑफ का, वो सिर्फ ओबीसी एंड जनरल के, जनरल एंड ओबीसी के लिए, एससी एसटी के लिए ऐसा कुछ भी नहीं है बच्चों, ध्यान रखना है। बात करते हैं बुक्स की। बच्चे पूछते रहते हैं बुक्स कौन सी है, क्या पढ़ना है, कहाँ से बुक्स, कौन सी बुक खरीदनी है। मैं कहूँगा कोई बुक की जरूरत नहीं है तुम्हें, तुम्हें तुम्हारी जो भी बुक्स है, तुम्हारी टेक्स्ट बुक है, जो तुम्हारी जो सिक्स क्लास की तैयारी कर रहा है, वो तीन सालों की बुक्स में जो कुछ आपने पढ़ा है उसको ढंग से पढ़िए, हर एक चीज़ को पढ़िए, लाइन टू लाइन पढ़िए और उन्हीं की प्रैक्टिस करिए। आप प्रैक्टिस के लिए आप डेफिनेटली देख सकते हैं, आप एक ट्यूशन देख सकते हैं जिसमें आपको प्रॉपर कोई डाउट हो तो पूछ सकते हैं आप लोग, आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है।
बट आप बुक्स के पीछे मत भागिए, क्योंकि हर पब्लिशर अपने हिसाब से बुक प्रिंट करता है। कुछ बहुत बड़ी बुक्स होती है, बहुत ज़्यादा उसमें पेजेस होते हैं, कुछ छोटी सी बुक्स होती है, तो अपन कंफ्यूज रहते हैं। हमें लगता है कि ये बुक्स पढ़ ली बड़े वाली, इसका सिलेक्शन हो जाएगा, ये बुक जिनमें बड़े सिलेक्शन नहीं होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है बच्चों। मेन है कि हर एक चीज़ में जो भी आपका सिलेबस हम लोग यहाँ बताएंगे आप लोगों को, वो सिलेबस का हर एक पॉइंट आपका तैयार होना चाहिए। इसी ढंग से नाइन्थ की बात करें तो फिफ्थ से लेकर के एट्थ क्लास में जो कुछ भी लिखा हुआ है, जो भी सब्जेक्ट से है, चाहे मैथ्स है, साइंस है, एस एस टी है, चाहे इंग्लिश है आपका, तो ये सारी चीज़ें आपकी बेसिकली उन्हीं बुक्स में से आने वाली है। और एक इन्फॉर्मेशन आपके लिए बच्चों, Future Series Institute जो बीकानेर के अंदर है, वो ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों तरह की क्लासेस, अभी ऑनलाइन क्लासेस चल रही है, ऑफलाइन जब भी जैसी गवर्नमेंट के आदेश आते हैं हम लोग ऑफलाइन क्लासेस भी स्टार्ट कर देंगे। तो आपके लिए सारी फैसिलिटीज़, पूरी की पूरी कोचिंग अवेलेबल है, ऑनलाइन एंड ऑफलाइन दोनों अवेलेबल रहेगी। एंड हम लोग बहुत जल्द टेस्ट सीरीज़ लेके आने वाले हैं, ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़, तो हर बच्चा इंडिया में कहीं भी रहने वाला बच्चा इसको ज्वाइन कर सकता है। ये टेस्ट सीरीज़ दो तरह की होगी, एक पेड टेस्ट सीरीज होगी, दूसरी free of cost test series होगी। यदि आप पैसे नहीं दे पाते हैं तो कोई टेंशन नहीं है, फ्री टेस्ट सीरीज भी हम लोग करवाने वाले हैं और आप लोगों को एकदम सटीक क्वेश्चंस देंगे, अच्छे क्वेश्चंस देंगे जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारी पूरी की पूरी टीम लगी हुई है इन टेस्ट को बनाने के लिए। आज के जितने पेपर्स हुए हैं उनको एनालिसिस करके टेस्ट, टेस्ट सीरीज बनाई जा रही है। तो so students, thanks for watching video.
Channel को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें।